हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब? बहुत दिन बाद सबसे मुलाकात हो रही है। उम्मीद करता हूँ सब बहुत अच्छे हैं। पहले तो आप सबको बहुत थैंक्स, धन्यवाद कि आपने बेटे के होने पर इतनी सारी शुभकामनाएँ सबने दी दिल से। सबको मैं भी तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। और आज की वीडियो जो इतने दिनों बाद आपसे मिल रहा हूँ, एक बहुत वाइटल इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करवाने के लिए वीडियो बना रहा हूँ मैं। अभी एसएससी ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे एक नोटिस जारी किया है एग्जाम से रिलेटेड, जो अभी आपके अपकमिंग एग्जाम्स हैं ना जितने भी, उनसे रिलेटेड गाइडलाइन उन्होंने दी है। तो क्या है वो गाइडलाइन, सही है या गलत है, जो भी है वो सब हमने देखना है। किन किन बातों का ध्यान रखना है, जिन बच्चों के अभी एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं उन सब बच्चों को किस बात का ध्यान रखते हुए पेपर के अंदर जाना है वो देखिए। सबसे पहले आपको अपना रोल नंबर कैरी करना है, जो कि बहुत कॉमन चीज़ है, हर बार आप करके जाते हो, ठीक है। सेकंड पॉइंट इस बार जो है वो टाइम का है। एसएससी ने बहुत स्ट्रिक्टली कहा है कि अगर आप एक मिनट भी लेट हो, सिर्फ एक मिनट लेट हो, तो भी जो आपके गेट हैं वो क्लोज कर दिए जाएंगे, कोई एंट्री नहीं मिलेगी। इसमें प्रॉब्लम क्या है, ये तो हर बार होता है। इस बार प्रॉब्लम ये है कि जैसे आप जाते हो एग्जाम सेंटर के ऊपर तो आप बाहर देखते हो एक लिस्ट लगी होती है, उसमें आपका नाम होता है। इस बार आपको वो नहीं मिलेगी, ठीक है। इस बार सोशल डिस्टेंसिंग के चलते लिस्ट को बाहर नहीं लगाया जाएगा रोल नंबर वाइज, जबकि जो आपको चेक करने वाले होंगे वही आपका रोल नंबर देख के बताएंगे कौन से रूम में आपको जाना है। तो इसलिए इस बार चेकिंग के अंदर जो टाइम है वो ज़्यादा लगेगा, टाइम ज़्यादा कंज्यूम होगा। पिछली बार की तरह 10 मिनट के अंदर काम नहीं निपटेगा और ज़्यादा टाइम लगेगा कम बच्चों के अंदर, क्योंकि बच्चों को भी डिस्टेंस में रखा जाएगा। तो इसलिए कम से कम कोशिश करना 2 घंटे नहीं तो 1.5 घंटे पहले आप एग्जाम सेंटर पे पहुंच जाओ। अगर ऐसा नहीं है तो आप अपने आप को एक बहुत बड़े रिस्क पे डाल रहे हो पूरे साल की मेहनत को। ये ध्यान रखना है आपने इस बार। एक चीज़ टाइम। सेकंड चीज़, एसएससी ने डिक्लेयर किया है ऑफिशियली कि 2 फोटो चाहिए आपके। ये फोटो लेटेस्ट होने चाहिए, पुराने मत लेके जाना, और वो भी कलर्ड फोटो होने चाहिए, ब्लैक एंड वाइट मत लेके जाना। 2 लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटो जो कि कलर्ड होने चाहिए, ये भी इस बार की गाइडलाइन में इंक्लूड किया गया है और आपको इस बात का बिल्कुल ध्यान रखना है। पुराने फोटो उठा के मत लेके जाना और कलर्ड ही होने चाहिए, दोनों बातों का ध्यान रखना। बिसाइड्स दैट और क्या है ऐसा जो बहुत इंपॉर्टेंट है, हैंड सैनिटाइजर।
अगर आपके पास हैंड सैनिटाइजर की बोतल नहीं है, 50 एम एल की बोतल कम से कम, ज़्यादा बड़ी मत लेना, 50 एम एल की बोतल हैंड सैनिटाइजर की आपके पास अगर नहीं है तो बच्चे एग्जाम सेंटर में आपकी कोई एंट्री नहीं होगी, पेपर आपको नहीं देने दिया जाएगा। हैंड सैनिटाइजर 50 एम एल की बोतल साथ में आपको कैरी करनी है, याद रहे hand sanitiser 50 M L. Transparent water bottle carry करनी है। पानी की बोतल कई बच्चों को लेके जाने की हैबिट होती है, ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए और कोई अलाउड नहीं होगी। एग्जाम सेंटर के अंदर पानी की कोई व्यवस्था नहीं होगी, ये स्पष्ट बना कर दिया गया है। अगर आपको पानी कैरी करना है तो खुद लेके जाएंगे। कोई भी सामान आप अपने साथ लेके ना जाएं, नो गुड्स, आपके mobile, bag etcetera not allowed. अब तक एग्जाम सेंटर पे ये सब रखने के लिए एक सुविधा होती थी, इस बार वो हटा दी गई है। अगर आप कोई गुड्स, मोबाइल्स, कुछ भी ऐसी चीज़ लेके जाते हैं तो वो आपके एक्सेप्ट नहीं किए जाएंगे। एग्जाम सेंटर की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी उसको लेके नहीं होगी, ये एसएससी ने साफ-साफ डिक्लेयर कर दिया है। हैंड सैनिटाइजर वाली बात को मजाक में ना टालें, बहुत सीरियसली एसएससी ने कहा है, पानी वहां पे नहीं होगा, स्पष्ट कहा है। कोई भी गुड्स रखने की कोई फैसिलिटी एग्जाम सेंटर आपको नहीं देगा, ठीक है। बिसाइड्स that और क्या है जो बहुत इंपॉर्टेंट है इस सब के साथ साथ, ये तो आपके साथ कॉमन है ही, ठीक है। एक सेल्फ डिक्लेरेशन आपको देना है। सेल्फ डिक्लेरेशन अभी एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे एक नोटिस आया है, उस नोटिस को जब आप डाउनलोड करेंगे तो उसके एंड में आपको मिलेगा एक सेल्फ डिक्लेरेशन, वो आपको प्रिंट आउट लेना है। उसके अंदर आपका name, roll number, exam venue etcetera type की चीजें आप फिल करके लेके जानी है, जिस पे लिखा होगा am not COVID nineteen positive, मुझे कोविड नाइन्टीन जैसा कोई लक्षण या कोविड नाइन्टीन मुझे नहीं है, ये डिक्लेरेशन आपको एसएससी को देना है। क्लियर है? इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है आपका बॉडी टेम्परेचर। एसएससी ने स्पष्ट रूप से कहा है कि बॉडी टेम्परेचर 99.16 फ़ारेनहाइट से नीचे होना चाहिए।
अगर 99.16 या इससे ऊपर हो गया तो आपको एग्जाम सेंटर में अलाउ नहीं किया जाएगा, थर्मल स्क्रीनिंग आपकी वहीं पे होगी। ठीक है, ये सब वो बातें हैं जो आपको एग्जाम देने से पहले जाननी जरूरत थी। इसमें एक्स्ट्रा हैंड सैनिटाइजर, पानी की बोतल, सामान की व्यवस्था ना होना, सेल्फ डिक्लेरेशन का डालना और एक्सेस टाइम लगना, फोटोग्राफ्स का होना। ठीक है, ये सारी बातें एक्स्ट्रा हैं जो पहले नहीं होती थी। रोल नंबर आप लेके जाते थे, एक आईडी प्रूफ लेके जाना जिसके अंदर आपकी date of birth clearly mention हो, ये आपके साथ पहले भी होता था। बट उसके अलावा ये पॉइंट, टाइम के अंदर पहले पहुंचना है, दो फोटो लेके जाने हैं, हैंड सैनिटाइजर लेके जाना है, ट्रांसपेरेंट पानी की बोतल लेके जानी है, कोई सामान सेंटर वाले नहीं रखेंगे, और सेल्फ डिक्लेरेशन जो कि इस नोटिस के एंड में दिया गया है, डाउनलोड करके आपको वो चिपकाना है, साथ में लेके जाना है। ये सब इस बार नया है जो पहले नहीं था, आपको भी ध्यान रखना है। अब बात कर लेते हैं सही या गलत, विरोध करें या ना करें। तो देखो, अभी एसएससी ने नोटिस दिया है, ठीक है, एफकैट का भी एग्जाम आया है, तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है? एसएससी ने कहा जो बॉडी टेम्परेचर है वो 99.16 फ़ारेनहाइट से नीचे हो, अदरवाइज आप अलाउ नहीं किए जाओगे। इसने कहा कि बॉडी टेम्परेचर 99.40 फ़ारेनहाइट हो, इससे नीचे। बट अगर एसएससी में इसके ऊपर हुआ तो आप रिजेक्ट हो गए, पेपर नहीं दे सकते। हालांकि आप वोट डाल सकते हो बिहार इलेक्शन में, वो सरकार ने कह दिया है, लेकिन पेपर नहीं दे सकते। इस बारे में मैं कुछ नहीं कर सकता। एफकैट ने कहा कि अगर इतना है तो आप दे सकते हो, अगर इससे ऊपर हुआ तो 20 मिनट तक वो लोग आपको आइसोलेट करेंगे एफकैट वाले, फिर रीचेक यानी कि एक मौका और मिलेगा। अगर इससे नीचे आ गया तो आप अलाउड कर दिए जाओगे। अगर 20 मिनट के बाद भी इससे ऊपर हुआ, यानी कि उनको एक संभावना लगी कि आप कोविड नाइन्टीन के शिकार हो सकते हो इस टाइम पे, तो फिर भी आपको एक आइसोलेशन रूम में अलाउ किया जाएगा, आप बिल्कुल अकेले बैठ के पेपर दोगे, जबकि एसएससी ने ऐसी कोई व्यवस्था नहीं की है। तो क्लियरली एसएससी का ये बहुत गलत कदम है। मुझे लगता नहीं कि एसएससी के अंदर जो बैठे हैं वो कहीं पढ़ लिख के गए होंगे, उनको पता होना चाहिए कि normal body temperature range 97 degree Fahrenheit से लेके 97 डिग्री नहीं होता, 97 फ़ारेनहाइट से लेके 99.2 होता है।
इतना नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर होता है, मतलब ये आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। स्टैंडर्ड टेम्परेचर 98.4 होता है, जो इतना हो जाए तो कुछ भी नहीं माना जाता, बहुत नॉर्मल है। तो यहाँ तक पहुँचना थोड़े से चांसेस नेगेटिव दिखाते हैं, बट ये तो कुछ भी नहीं होता और आप इससे भी कम मांग रहे हो, तो कुछ तो कॉमन सेंस इन लोगों को यूज़ करनी चाहिए थी। आप इलेक्शन में वोट डाल सकते हो लेकिन आप पेपर नहीं दे सकते, सबसे बड़ी बीमारी ये है यहाँ पे। तो बच्चों का पूरा भविष्य भैया आपका बर्बाद करने की तैयारी एसएससी ने कर ली है, बट आपको ध्यान रखना है, अब जो है सो है, उसमें मैं तो कुछ नहीं कर सकता। यहाँ इन लोगों ने आइसोलेशन वार्ड बना के बच्चों को अलाउ किया है, ये लोग ऐसा कुछ भी नहीं कर रहे हैं। तो आपको क्या करना है, अभी से थोड़ा सा एक तो भाई बाहर जाना बंद करें, ठीक है ना। कहीं ऐसा ना हो कि आप नॉर्मल एक आजकल जैसे सीजन चलता है, हल्की फुल्की ठंड हो रही है, आप कहीं फ्लू के चक्कर में भी आ गए ना, थोड़ा सा फ्लू हो गया, कोई भी नॉर्मल जुकाम बन गया, टेम्परेचर हल्का सा हाई हो गया, कोई नहीं समझेगा वहाँ आपकी बात को, ठीक है। तो बाहर मत जाओ, अभी से अपने आप को अकेले में रखो, किसी से मिलो मत, थोड़ा सा खाना पीना ध्यान रखो भाई अपना, कोई भी ऐसा मत करो, थोड़ा फ्रूट ज़्यादा कंज्यूम करो, ठीक है, और लिक्विड डाइट ज़्यादा लो इस टाइम पे। आप कोई भी ऐसी गलती मत करना जिससे आपको लगे कि आप बीमार पड़ सकते हो। थोड़ा सा भी अगर ऐसा है तो ये आपकी पूरी ज़िंदगी की मेहनत बर्बाद करने वाले हैं लोग यहाँ पे। तो खाने पीने का ध्यान रखना है, बाहर नहीं जाना है, थोड़ा सा सेफ्टी रखो इस टाइम तक। एग्जाम सेंटर पे थोड़ा पहले पहुँच जाना ताकि आप पैनिक ना करो किसी भी रीजन से ना। सबसे बड़ी बात मैं खुद बता रहा हूँ बच्चा, जब भी आप पेपर देने जाते हो तो आपके सर पे एक टेंशन हो जाती है, और वो टेंशन जो होती है ना आपके सर पे, उससे आपकी जो मैं पहले ही बता चुका हूँ, जो एनर्जी होती है वो रेडिएट करती है, और एनर्जी भी हीट में कन्वर्ट हो जाती है। रेडिएट करके जो एनर्जी है वही हीट में कन्वर्ट होती है। आपने हमेशा फील किया होगा जब पेपर देने जाते हो बॉडी का टेम्परेचर ऑटोमेटिक बढ़ा होता है। कईयों का तो वीडियो देख के बढ़ गया होगा अभी तक। <laughs> ऐसे ना बॉडी टेम्परेचर गर्म होना स्टार्ट होता है, वो गलती से अगर थर्मोमीटर स्कैनिंग में आ गया बच्चा तो देखो फिर कोई भी कुछ नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पेशेंस लेवल बनाए रखना है बच्चे, पेशेंस लेवल बनाए रखोगे, शांत दिमाग से जाओगे, थोड़ा सा मतलब ये चीज़ आप मेंटेन कर पाओगे। कोशिश करना आप प्राणायाम और मेडिटेशन रोज करने की हैबिट डालो बच्चा, जिससे आप थोड़ा सा अपनी बॉडी के ऊपर अपना एक सेल्फ कंट्रोल आप कर सको, जिससे आप वहाँ पे पैनिक ना हो और आपका बॉडी टेम्परेचर नॉर्मल रहे बिल्कुल, ठीक है। तो ये सब गाइडलाइंस इस बार एसएससी ने जारी की हैं, सही है गलत, इसको चेंज करना चाहिए नहीं करना चाहिए, बच्चे मेरे हाथ में कुछ नहीं है। मुझे आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी जो मुझे लगा बहुत ज़रूरी है, होनी चाहिए, मैंने बच्चों को प्रोवाइड कर दी। आप अपने बाकी फ्रेंड्स से शेयर कर लें इस वीडियोस को, ताकि उनको पता लग जाए कि इस बार किन किन बातों का ध्यान रखते हुए वहाँ पे जाना है, ताकि कोई मिस्टेक ना हो जिससे आपका करियर ख़राब हो जाए।
वीडियो को पूरा देखें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करना ना भूलें, चैनल सब्सक्राइब करें और अपडेट्स मैं आपको देता रहूंगा। अगर कोई नई अपडेट मिलती है तो एग्जाम से पहले वो भी आपको प्रोवाइड करवा दूंगा और आप अपने फ्रेंड से शेयर करके ये अपडेट जान लें। कोई और डाउट हो तो बच्चा कमेंट के अंदर मेंशन करके मुझे शेयर करें। और बच्चों ने कहा था क्लास के लिए, तो बच्चे मैं वापस आ गया हूँ, तो बहुत जल्द आपकी क्लास भी मैं स्टार्ट कर दूंगा। सी एच एस एल स्पेशल भी कुछ करेंगे हम लोग और सी जी एल टीयर टू का भी क्रैश कोर्स हम लोग स्टार्ट करेंगे, वो भी हम लोग करेंगे, ठीक है। तो पैनिक बिल्कुल नहीं होना है, पेशेंस रखना है। बच्चे मुझसे पर्सनली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, बिल्कुल माइंड फ्री रखना है, अपना टेंशन नहीं लेना है। आप मुझसे पर्सनली कॉन्टैक्ट करें, पैनिक ना हो बिल्कुल भी, ठीक है। मैं आपको समझाऊंगा चीज़ें कैसे करनी है, जुड़े रहेंगे लगातार, टेंशन मत लेना, मुस्कुराते रहना, स्माइल करना और पेपर बिल्कुल अच्छे से करके आना। जो बताया है उन बातों का ध्यान रखते हुए जाना। All the best to all of you, thanks for watching.